नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट latest news आप सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और kushtawasta pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। सभी pension धारक ध्यान दें, सरकार द्वारा अप्रैल मई जून महीने की pension ट्रांसफर करने से पहले ये ज़रूर चेक कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ ऑनलाइन चीज़ें चेक करने होगी। यहाँ पर आपको मालूम हो जाएगा कि अप्रैल मई जून महीने की pension राशि आपके बैंक खाते में आपको दी जाएगी या फिर नहीं मिलने वाली है। अब क्या चीज़ यहाँ पर आपको चेक करना होगा, किस वेबसाइट पर जाना होगा, किस पोर्टल पर विजिट करना होगा और किन किन लाभार्थियों के लिए यहाँ पर चेक करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। सभी जानकारी डिटेल वाइज में स्टेप बाय स्टेप आपको मिलने जा रही है। बस हमारे बताए गए तरीकों को आपको समझना होगा, फॉलो करना होगा। फिर आप यहाँ पर किसी भी ज़िले के pension धारक हो, आप अपना pension यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको अप्रैल मई जून महीने की pension मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनकी pension अब हमेशा के लिए सरकार द्वारा बंद कर दी गई है। वे अब कभी भी pension का लाभ नहीं ले पाएंगे। कौन से वे pension धारक है जिनकी pension बंद की गई है, उसकी भी जानकारी आपको दे दी जाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। इस समय हम आपको उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो pension पोर्टल है उस पर लेकर आ चुके हैं। आप भली भांति जानते हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा यहाँ पर हर महीने एक हज़ार रुपये लाभार्थियों को दिए जाते हैं। हालांकि हर महीने बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं किए जाते हैं, तीन महीने के अंतराल पर यहाँ पर लाभार्थियों के बैंक खाते में pension राशि दी जाती है। अब यहाँ पर आप देखेंगे एक हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से दिए जाते हैं तो तीन महीने के हो जाते हैं सीधे तीन हज़ार रुपये। ये तीन हज़ार रुपये अभी तक वर्ष दो हज़ार तेईस के अंतर्गत अप्रैल मई जून महीने की जो pension राशि है वह ट्रांसफ़र नहीं की गई है। यहाँ पर लाभार्थियों को बेसब्री से अपनी pension का इंतज़ार बना हुआ है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको अपना स्टेटस चेक करना होगा। कैसे आप चेक कर सकते हैं, तरीका यहाँ पर आपको समझना होगा और किन महत्वपूर्ण बिंदु पर यहाँ पर आपको ध्यान देना है वे यहाँ पर ध्यान से आप समझिएगा। सबसे पहले देखिए, यहाँ पर आपको अपने स्कीम का चुनाव करना है जिस भी आप pension scheme का लाभ ले रहे हैं, योजना का लाभ ले रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है वृद्धावस्था pension, निराश्रित महिला pension, viklang pension. अब निराश्रित महिला pension के योजना के अंतर्गत वे महिला आती है जो तलाकशुदा महिला है और विधवा महिला है, उनकी pension बनी हुई है, तो यहाँ से pension का स्टेटस चेक कर सकते हैं। हम यहाँ पर किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। आपको उस पर क्लिक करना है आप जिस pension का लाभ ले रहे हैं। हमने क्लिक किया। अब ये बोल रहे हैं कि यहाँ से आप अपने जनपद का, अपने ज़िले का चुनाव कीजिएगा। तो हमने क्लिक किया। अब यहाँ से जो हमारा जनपद है, ज़िला है, हम यहाँ से उसका चुनाव कर लेते हैं। आपको उसका चुनाव करना है जो आपका ज़िला होगा। अब ये बोल रहे हैं आप अपनी pension का रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए। यहाँ पर यानी कि जब आप आवेदन कराने गए थे अपनी pension के बनवाने के लिए, तो वहाँ से आपको एक स्लिप मिली होगी। उस स्लिप में आपका pension का एक रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, वह आपको इस कॉलम में डालना होगा। यहाँ पर दर्ज करना है और एक कैप्चा कोड यहाँ पर आपको डालना है। चलिए ये सभी चीज़ें हम आपको डालकर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने pension का रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है और ये कैप्चा कोड डाल दिया है। आ, ये कैप्चा कोड चेंज होते रहता है। आपके सामने जो कैप्चा कोड है वह यहाँ पर आप डाल सकते हैं, आपको डालना ही होगा। और यदि समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ से आप क्लिक कर दीजिएगा, ये चेंज हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए बैक का ऑप्शन लिखा आ रहा है और सर्च का ऑप्शन लिखा आ रहा है। यदि आप बैक करेंगे तो ये सभी चीज़ यहाँ से हट जाएंगी और यदि आप सर्च करेंगे तो आपके सामने आपका pension का स्टेटस ओपन हो जाएगा। चलिए हम यहाँ पर क्लिक करके देखते हैं कि हमारा ओपन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। अब देखिए हमने यहाँ पर क्लिक तो कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोसेस भी चल चुकी है। अब ये बोल रहे हैं, देखिए यहाँ पर लिखा है प्लीज़ एंटर करेक्ट डिटेल, यानी कि आपको यहाँ पर अच्छे से अपनी जानकारी देनी होगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने फिर से एक नया जनपद का चुनाव किया है और यहाँ पर नया हमने रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया है और एक कैप्चा कोड यहाँ से चेंज हो गया था, तो हमने जो यहाँ पर इस समय हमें नज़र आ रहा है वह हमने यहाँ पर कैप्चा कोड डाला है। अब यहाँ से हम दोबारा से सर्च के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं। देखिए हमने क्लिक किया, प्रोसेस चल चुकी है और हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आप स्वयं भी पढ़ सकते हैं, एकीकृत सामाजिक pension योजनाएँ, उत्तर प्रदेश सरकार, महिला कल्याण विभाग, पति की मृत्यु उपरांत निराश्रित महिला pension हेतु आवेदक द्वारा भरा गया आवेदन पत्र। यदि आप वृद्ध अवस्था है तो यहाँ पर आपको वृद्ध अवस्था का जानकारी देखने को मिलेगी। यदि आप विकलांग हैं तो यहाँ से आपको विकलांग की जानकारी देखने को मिलेगी। आप यहाँ से किसी भी pension का आप, आप लाभ ले रहे हैं, यहाँ से आप अपना pension का स्टेटस देख सकते हैं। देखिए लेवल वन आपका कंप्लीट होना चाहिए, level two, level third, level fourth, ये सभी चीज़ें आपकी अपडेट होनी चाहिए। देखिए जब तक आपका वेरीफाई नहीं होगा, री वेरीफाइड डी डब्ल्यू ओ द्वारा, तो आपको pension का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो ये सभी चीज़ें आपकी वेरीफाई होगी। देखिए वेरीफाई में ये होता है आपके आधार कार्ड, आपकी बैंक की पासबुक, ठीक है ना दोस्तों, आपके आधार कार्ड, आपकी बैंक बैंक की पासबुक और यहाँ पर इसी प्रकार से आपकी pension से संबंधित जैसे आय प्रमाण पत्र हो गया है आपका, ये सभी चीज़ें देखी जाती है। और यहाँ पर देख रहा है कि क्या गलती हो रही है, क्या सभी चीज़ें सही हैं। तो जांच के दौरान यदि सभी चीज़ें सही पाई जाती है तो यहाँ से आपका री वेरीफाइड दोबारा से कर दिया जाएगा। यदि आप नए pension धारक है तो आपको यहाँ पर री वेरीफाइड की आवश्यकता नहीं है, आपके यहाँ पर अधिकारी द्वारा जाँच के दौरान pension यहाँ पर बना दी जाएगी। तो यहाँ पर ये सभी जितने भी pension धारक है सभी का यहाँ पर री वेरीफाइड हो रहा है डी डब्ल्यू द्वारा। अब किस तारीख में हुआ यहाँ पर आप तारीख भी चेक कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ों को आपको ध्यान में देना है। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब जब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन होने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा है P F M S validation status. अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है account validation status accept from P M S, यानी कि पी एफ एम एस द्वारा आपका जो स्टेटस है वह एक्सेप्ट होना चाहिए। जिनका एक्सेप्ट नहीं है उनको pension नहीं मिलेगी। ध्यान से समझते रहिएगा। अब यहाँ पर देखिए किसी का अपडेट हुआ है, किसी का अपडेट नहीं हुआ है, तो यहाँ से आपको देख लेना है। यानी कि दिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर आप देखिए तीन महीने की एक इंस्टॉलमेंट होती है। तो यहाँ पर हर तीन महीने के अंतराल पर सरकार pension ट्रांसफ़र करती है। तो यहाँ पर बारह महीने के यहाँ पर चार इंस्टॉलमेंट आपकी हो जाती है, यहाँ से आप देख सकते हैं। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन करते हैं। स्क्रॉल डाउन होने के बाद देखिए यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन संख्या है, जनपद है, आपकी तहसील है, आपका निवास आप कहाँ से करते हैं, यानी कि व्यक्तित्व विवरण, पर्सनल डिटेल यहाँ से आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देखिए ग्रामीण विवरण, यदि आप गाँव के pension रखते तो आपका ग्राम का एड्रेस देखने को मिलेगा। यदि आप शहरी है तो नगर निगम का आपको एड्रेस देखने को मिलेगा। जैसे आपका ब्लॉक है, आपका ग्राम पंचायत है, गाँव है, डाकघर है, ये सभी नया पंचायत देखने को आपको मिल जाएगी। हम इसके क्यों जानकारी आपको दे रहे हैं ये आपको ध्यान से समझना होगा। हम यहाँ से आपको नीचे ले चलते हैं। देखिए यहाँ पर pension धारक का किसी का तो फोटो नज़र आ जाएगा लगा हुआ, किसी का नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए आवेदक का नाम है, वह महिला या पुरुष है, पति का नाम है, पिता या पति का नाम, उनकी गली, एड्रेस, लोकेलिटी, पूरा एड्रेस जो आपने दिया हुआ है अपना परमानेंट एड्रेस, किस श्रेणी में आते हैं, जनरल ओ बी सी माइनॉरिटी, आपकी जन्मतिथि और यहाँ पर आपकी उम्र। हम ये आपको क्यों समझा रहे हैं, देखिए हम आपको इसलिए समझा रहे हैं, देखिए जो यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो आपने दिया हुआ है, आप जैसे आपका नाम है, आपके पिता या पति का नाम है, आपका एड्रेस है, आपकी जन्मतिथि है, ये आपके आधार कार्ड में और एप्लीकेशन फॉर्म में एक जैसे ही होने चाहिए। अब जिसका भी अलग होता है, देखिए मान लीजिए यहाँ पर किसी भी pension धारक के नाम में गलती हो रही है, यहाँ पर नाम में गलती हो रही है, आधार कार्ड में नाम अलग है, एप्लीकेशन फॉर्म में नाम अलग है, लेकिन आपकी pension रुकी है पिछले तीन महीने से चार महीने से, तो यहाँ पर जब आपको यहाँ पर इन्हीं कारणों वजह से pension रुक जाती है। लेकिन जब आप संशोधन कराने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड की फोटोस्टेट देनी होगी, बैंक की फोटोस्टेट देनी होगी, और या, यानी कि बैंक की जो पासबुक है उसकी फोटोस्टेट देनी होगी और इस एप्लीकेशन फॉर्म की फोटोस्टेट देनी होगी। तो यहाँ पर जो गलती हो रही है वह कनेक्शन आपका यहाँ पर कर लिया जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर आपको समझना होगा, जो गलती हो रही है वह आप ठीक करा सकते हैं जिला समाज कल्याण अधिकारी के पास ये दस्तावेज लेकर। दस्तावेज हमने आपको बता दिए हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मोबाइल नंबर ही अपडेट हुआ है, सभी चीज़ें अपडेट हो रही है।
नीचे लिए चलते हैं। अब देखिए बैंक का विवरण है। हमने पासबुक देने को क्यों बोला था, क्योंकि इसमें आपका नाम भी होता है, आपके अकाउंट नंबर होता है, I F S C code होता है। तो यहाँ पर देखिए बैंक का नाम है और यहाँ पर खाता संख्या भी है। ये सभी चीज़ें अधिकारी द्वारा मिलान मिलाई जाती है। अब जिसका भी गलत हो जाता है मिलान के बाद, तो यहाँ पर उनकी pension बंद कर दी जाती है। तब तक आप ठीक नहीं कराएंगे तो आपको pension का लाभ नहीं मिल पाएगा। यहाँ पर आय का विवरण दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर आय विवरण देख सकते हैं। ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। तो कहने का हमारे तात्पर्य है कि यहाँ आप ऑनलाइन आपको अपना स्टेटस देखना होगा, अपने आधार कार्ड से, अपनी बैंक की पासबुक से मिलान मिलाना होगा, कोई गलतियाँ तो नहीं हो रही है। यदि कोई गलतियाँ हो रही है तो सरकार द्वारा pension ट्रांसफ़र करने से पहले ही आपको अपने ज़िला समाज कल्याण, जो आपका ज़िला समाज कल्याण है, अपने आधार कार्ड, बैंक की पासबुक, मोबाइल नंबर और यहाँ पर जो आपकी बैंक की पासबुक उसके फोटो स्टेट करा लेने हैं, बैंक स्टेटमेंट निकलवा कर, और यहाँ पर बैंक मैनेजर के या फिर कैशियर के आप साइन करा सकते हैं और अधिकारियों के पास जाकर जमा कर दीजिएगा। इसमें जो भी आपकी गलती हो रही है आपकी गलती को ठीक कर लिया जाएगा और आप दोबारा से pension का लाभ लेना प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है ना दोस्तों। और जिन्होंने अपना ई के वाई सी नहीं कराई है वह अपना ई के वाई सी कराइए और अपने बैंक में अपने आधार को लिंक जरूर करा लीजिएगा, तो आपकी pension आने में कोई समस्या ना हो, आपको समय समय से pension का लाभ मिलता रहे। देखिए ये तो हमने आपको बता दिया है कि आप कैसे किन चीज़ों को आपको देखना है, किन गलतियों को आपको देखना है। अब बात करते हैं कि आप इस पोर्टल पर कैसे विजिट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लें। देखिए यहाँ पर हमने अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है, आपको भी ओपन कर लेना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है U P pension G O V dot public. देखिए हमने यहाँ पर सर्च किया, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं U P pension G O V dot public landing, ये आपको सर्च करना है। जितने भी उत्तर प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले pension धारक हैं उनको अपने मोबाइल फ़ोन में ये एड्रेस डालना है और यहाँ पर pension scheme यूपी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर लेना होगा। क्लिक होने के बाद अपनी pension का चुनाव कीजिए, अपने जनपद का चुनाव कीजिए, अपना pension का रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए और ये कैप्चा कोड यहाँ पर डालिएगा जैसे हमने आपको डालकर बताया था, और अपनी pension का स्टेटस चेक कर सकते हैं। और जिसकी भी गलतियाँ हो रही है, pension रुकी है, तो वे कैसे संशोधन करा सकते हैं, ठीक करा सकते हैं, डॉक्यूमेंट, दस्तावेज, ये भी सभी चीज़ हमने यहाँ पर आपको बता दी है। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन नहीं करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।